Hello YouTube family, good morning all of you. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो अभी मॉर्निंग का टाइम है और मैं अभी किचन में हूँ। तो मैं रात कान्हा जी को लेकर आई थी आ, मेरी बेटी की जिद पर। मेरी बेटी ने बहुत टाइम से जिद कर रही थी कि उसको कान्हा जी चाहिए, कान्हा जी चाहिए, तो मैं कान्हा जी लेकर आई हूँ। तो आज मैं उनको आ, उनका श्रृंगार करने वाली हूँ, यानी उनको नहलाना है अभी। तो अभी वो नहाए नहीं है, सोकर उठ चुके हैं। और सुबह मैंने उनको ड्राई फ्रूट का भोग लगा दिया था। अभी हस्बैंड गए हैं दूध लेने के लिए, तो उनके लिए दूध भी आएगा। और अब उनको स्नान कराना है गंगा जल और गुनगुने पानी से, क्योंकि थोड़ी बहुत ठंड भी हो रही है हमारे यहाँ पे। तो मैं पहली बार लेकर आई हूँ कान्हा जी, लेकिन मुझे नहीं पता इनकी सेवा कैसे की जाती है। तो बाकी मैं यूट्यूब पर देख देख के थोड़ा बहुत सीखूंगी और बाकी मुझे आप लोग कमेंट में बताइएगा कि कान्हा जी की सेवा कैसे की जाती है। वैसे मैं मैंने तो ऐसा कुछ कहा बोला नहीं है कि मैं सेवा करूंगी, लेकिन अब आ गए हैं घर पे तो देखभाल तो बच्चों के जैसे ही मैं रखूंगी। ऐसा मैंने सोचा है कि जैसे बच्चों की मैंने आज तक देखभाल की है, अपनी छोट दोनों बेटियों को पाला है, तो वैसे ही मैं इनकी भी देखभाल रखूंगी, जैसे भी थोड़ा बहुत मुझसे हो पाएगा। तो और आप मुझे कमेंट में बताइएगा मैं कैसे इनकी सेवा करूं, ठीक है।
तो अभी मॉर्निंग का टाइम है गाइस, और अभी कान्हा जी के जो श्रृंगार की तैयारियां हैं वो चल रही हैं घर में। तो जो घर में फूल खिले थे हस्बैंड जी वही तोड़ कर ले आए हैं और मैंने थोड़ा गंगा जल ले लिया है और हल्का गुनगुना पानी का लिया था क्योंकि ठंड का टाइम है हमारे यहाँ पे। और थोड़ा सा मैंने कच्चा दूध भी ले लिया है यहाँ पे कान्हा जी के स्नान के लिए। तो आ, सभी लोग मैंने यूट्यूब पे देखे हैं कि बहुत सारे लोग हैं जो कान्हा जी को अलग-अलग तरीके से स्नान कराते हैं, शहद से, दही से। तो ये चीज़ें मैंने नहीं ली है, मैंने सिर्फ गंगा जल को पानी में डाल लिया है थोड़ा सा, और मैंने कच्चा दूध ले लिया था और मल-मल के कान्हा जी को स्नान करा दिया है लड्डू गोपाल को मेरे। तो मैं रात को लेकर आई थी और मैं रात से ही बहुत ज़्यादा खुश हूँ, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कान्हा जी के श्रृंगार को लेकर। तो श्रृंगार की सारी चीज़ें तो मैं ले आई थी, लेकिन जो शॉप वाले अंकल थे उन्होंने मोर पंख नहीं दिया था मुझे। तो मैं मोर पंख बराबर वाली भाभी हैं एक शॉप पे है बराबर में ही मेरे घर के, तो मैं वहीं से लेकर आऊँगी और मोर पंख। और अभी मैं इनको अच्छे से तौलिया से पोंछ के और इनकी जो पोशाक है वो पहना दूँगी।
कान्हा जी को अच्छे से स्नान कराने के बाद मैंने लड्डू गोपाल को भी अच्छे से पोंछ दिया है तौलिया से। तो अब हम उनको पहनाएंगे उनकी पोशाक जो मैं लेकर आई थी उनके साथ में ही। तो आप, अ, कमेंट में बताइएगा ये पोशाक कैसी लग रही है। मैं फर्स्ट टाइम लेकर आई हूँ तो मुझे नहीं पता था इनके लिए कैसे कैसी पोशाकें, अ, लानी है। तो अभी जैसे सर्दियाँ आ रही हैं तो इनके लिए रज़ाई वगैरह और कंबल वगैरह <laughs> यानी लेना पड़ेगा ऐसा मुझे लगता है। और इनके लिए ऊनी, अ, पोशाक भी मुझे बनानी पड़ेगी, यानी गर्म कपड़े भी इनके लिए मुझे लाने पड़ेंगे। और अभी चारपाई वगैरह इनके लिए नहीं आई है तो इनको इस तौलिया पर ही हम लोग, अ, सुलाएंगे आज रात तो, लेकिन कल को मैं इनके लिए सोने का भी इंतज़ाम कर दूंगी, यानी, अ, जिस बिस्तर पर ये सोएंगे तो धीरे-धीरे, अ, सारी चीज़ों का इंतज़ाम मैं कर दूंगी। तो फैमिली, मैं पहली बार लड्डू गोपाल जी का श्रृंगार कर रही हूँ। अगर आपको लगता है कोई कमी रह गई है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा। तो अभी जितना हो पा रहा है उतना मैं कर रही हूँ और मैं ना इस टाइम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, बहुत ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि मैं जितना ज़्यादा श्रृंगार करती जा रही थी, करती जा रही थी, कान्हा जी उतने ही ज़्यादा मनमोहक और मुझे बहुत ही प्यारे क्यूट से लगते जा रहे थे। ये मन कर रहा था बस गोदी में उठा के इनको बस पुचकारती ही रहूं, तो इतने प्यारे लग रहे थे। मन मेरा बहुत ज़्यादा खुश था, बहुत, मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी थी। तो फाइनली पूरे श्रृंगार के बाद ये देखिए फाइनल लुक, और इतने क्यूट लग रहे थे, इतने प्यारे लग रहे थे, मन तो कर रहा था बस इनको गोदी में लेके झुलाती ही रहूं। तो फाइनल लुक तो आपने देख ही लिया है, कैसे लग रहे हैं मेरे कान्हा जी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इधर फिर कान्हा जी का श्रृंगार करने के बाद मैंने टीवी पे भजन चला दिए थे और अब मैं सोच रही थी इनको अब भोग लगाने के लिए, तो मैंने हस्बैंड जी को जल्दी से भेज दिया था होटल पे और वहाँ से मंगाया है इनके लिए दूध, क्योंकि जब छोटा बेबी घर में आता है ना तो वो दूध ही तो पिलाते हैं सबसे पहले उसको। तो हमने दूध पिलाया है और दूध का ही भोग लगाया है कान्हा जी को। तो मैंने एक बतासे को उसमें दूध में ऐड कर दिया था और कान्हा को अपने हाथों से, यानी लड्डू गोपाल को मैंने अपने हाथों से दूध पिलाया है और मैं बहुत ज़्यादा खुश थी। और बच्चे आज दोनों जो बेटियां हैं मेरी वो आज भी कन्या जीमने के लिए गई हैं। तो आज मुझे गोदी में लेकर ऐसा लग रहा था जैसे मेरा ही लड्डू गोपाल हूँ गोदी में, तो मुझे बहुत प्यारा लग रहा था लड्डू गोपाल और ऐसा लग रहा था कि वो छोटा बच्चा आज मेरे घर में आया है। बिल्कुल यही माँ वाली फीलिंग आज मुझे कान्हा जी को, लड्डू गोपाल जी को गोदी में लेकर आ रही थी। तो मैं बहुत ज़्यादा, अ, इमोशनली अटैच हो गई हूँ कान्हा जी के, लड्डू गोपाल जी के साथ। तो ये मैंने भोग लगा दिया था, लेकिन मैं, अ, शुरू में तुलसी का पत्ता रखना भूल गई थी, तो बाद में मैंने तुलसी का, अ, पत्ता लेकर आई थी और वो रख दिया था इनकी थाली में। और इनको कुछ देर के लिए मैंने अकेला छोड़ दिया था घर में, ताकि ये दूध थोड़ा बहुत खुद से भी पी लें। तो गाइस कैसे लगे हैं आज मेरे कान्हा जी आपको कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
सो फ्रेंड, आपने देखा होगा कि मेरे पास दो बेटियां हैं और मेरे पास बेटा नहीं है। तो इस बारे में भी मुझे बहुत सारे ताने सुनने को मिल चुके हैं घर में कि मेरी दो बेटियां हैं, बेटा नहीं है। तो मैंने इसलिए घर में लड्डू गोपाल जी को लेकर आई हूँ और वो बेटे की कमी को पूरा करेंगे लड्डू गोपाल जी, और कोई नहीं कर सकता। मेरे दिल की पीड़ा मैं ही समझ सकती हूँ। तो दोपहर के बाद मैं चली गई थी मार्केट, मुझे करवा चौथ के लिए कुछ शॉपिंग करनी थी। तो मैंने चूड़ियाँ ख़रीदी हैं यहाँ से। आ, मैंने साड़ी एक ले ली है करवा चौथ के लिए, तो वो आपको फाइनल लुक उसका मैं बाद में दिखाऊंगी। फिर हस्बैंड जी ले आए थे दो नारियल, तो एक तो मैंने पी कर फेंक दिया है और एक नारियल में बहुत मोटी सी मलाई निकली है, उसे मैंने कटोरी में निकाल कर बच्चों को खाने के लिए दे दिया था। और यशवी को फिर से मैंने बोल दिया था कि आप लड्डू गोपाल जी को थोड़ा सा दूध और दे दो, क्योंकि बच्चा जब छोटा होता है तो वो बार-बार दूध पीता है ना घर में, तो इसीलिए। फिर हम लोग चले गए थे मेले में। आज दश कल को दशहरा है गाइस, और दशहरे पे बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है मेले में, मतलब आ, इतनी भीड़ रहती है कि हम लोग ना फंस जाते हैं, निकलने को भी वहाँ पे जगह नहीं होती है, बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। तो हमने सोचा आज एक दिन पहले ही मेला देखने को चलते हैं, रावण की वीडियो बना के लाएंगे, लेकिन हम लोग वीडियो भी नहीं बना पाए। आज ही बहुत ज़्यादा भीड़ थी, तो लड्डू गोपाल जी को भी हम लोग साथ में ही ले गए थे। और हमने पहले तो वहाँ पे जाके पकौड़ियाँ खाई थी और हस्बैंड जी गाड़ी लेकर गए थे तो वो पीछे ही फंस गए थे। हम लोग तो पैदल उतर के गाड़ी से चले गए थे मेले में। तो हम तीनों ने पहले पकौड़ियाँ खाई, फिर हस्बैंड जी भी आ गए थे और हस्बैंड जी ने थोड़ा सा रामलीला चल रही थी तो उसका वीडियो यहाँ पर शूट कर लिया था। तो बहुत अच्छा लगता है रामलीला में, बहुत सुकून भी मिलता है और वहाँ से आने का मन नहीं करता, ऐसा लगता है बिल्कुल रियली चल रहा है ये। तो फैमिली, आप कहाँ कहाँ से अब मेरा ब्लॉग देखते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरा ब्लॉग कैसा लगता है वो भी ज़रूर बताइएगा। कहीं आपको कोई कमी तो नहीं लगती है तो आप वो भी बता दीजिएगा, क्योंकि मैं उस कमी को फिर दूर करने की कोशिश करूँगी। मैं हर अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ कि आपके लिए बढ़िया से बढ़िया कंटेंट ढूंढ के लेकर आऊँ, बढ़िया से बढ़िया आपके लिए ब्लॉग लेकर आऊँ। तो ऐसा मुझे लगता है, वैसे मुझे लगता है कि कमी तो कुछ नहीं है, लेकिन आप लोग लाइक कम करते हो तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो। Bye bye family.